Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए Jssc cgl Hindi paper-2 या महिला पर्यवेक्षिका या सहायक आचार्य 6 से 8 वर्ग का तैयारी कर रहे हैं। अगर आपने हिंदी पेपर 2 चूज किया है तो उसी के अंतर्गत हम लोग काव्य विथी को कवर कर रहे हैं और उसी के अंतर्गत निर्धारित कवि जो हैं रामधारी सिंह दिनकर से संबंधित 100 प्लस वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी Mcq के रूप में आज हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं। अब ऐसे ही प्रश्न आपको परीक्षा में भी देखने को मिलेंगे। अ, अभी फ़िलहाल जो एग्जाम संपन्न हुआ है नगरपालिका संवर्ग का, म्युनिसिपल का, तो उसमें से कम से कम मेरे जो नोट्स जो प्रोवाइड किए गए हैं उसमें से आपको 80 से 90 ऐसे क्वेश्चन थे जो मेरे हूबहू नोट से आए हुए प्रश्न हैं। तो या अगर आप इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं तो आप कंप्लीट नोट्स परचेस कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम अवेलेबल है तो यूट्यूब से, गूगल से आपके पास जहाँ भी सोर्स मिलता है वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। ओके, और कंप्लीट नोट्स, कंप्लीट नोट्स मिल जाएगा। सेकेंड में आपको 20 Test series, दोनों का अलग अलग प्राइस है, 20 Test series मिलेगा pdf फॉर्म में। और तीसरा का जो काम करना आपको, लेखक परिचय। आपके सिलेबस में देखेंगे 8 कहानी लगे हुए हैं, 3 नाटक, 3 उपन्यास। ओके, और आचार्य शुक्ल का और नागेंद्र का, ये सब सारे का आपको जीवन परिचय अच्छे से कर लीजिए, लेखक परिचय, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे। तो अगर जो भी ये कंप्लीट कर लेते हैं तो वो कम से कम 100% जरूर मार्क्स ऑब्टेन कर लेंगे। अब ये सब सारे आपको WhatsApp मिलेंगे seven double zero four five zero one four eight six. Okay, ये WhatsApp नंबर आपको ओनली WhatsApp मैसेज के रूप में इन्फॉर्मेशन लेना है, वहाँ पर सारे बताए जाएंगे क्या प्रोसेस है, या आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए, वहाँ पर सारे आपको मेंशन किए हुए हैं डिटेल से। पहले नंबर प्रश्न जो है, राष्ट्र कवि कहा जाता है, तो विकल्प ए रामधारी सिंह दिनकर को। नेक्स्ट प्रश्न जो है, दिनकर किस रस के कवि माने जाते हैं, तो विकल्प सी वीर रस। नेक्स्ट है, रश्मि रथी का नायक कौन है, तो विकल्प सी कर्ण। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न जो है, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि हैं, विकल्प डी हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर का उपनाम क्या है, तो विकल्प बी हो जाएगा दिनकर। नेक्स्ट है, किस रचनाकार को परतंत्र भारत का वास्तविक वैतालिक कहा गया है, तो विकल्प डी रामधारी सिंह दिनकर। नेक्स्ट है, उर्वशी का काव्य रूप क्या है, तो विकल्प सी हो जाएगा गीत, गीत नाट्य।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दिनकर की रचनाएं कौन सी है? तो उर्वशी, सामधेनी, रसवंती, उपयुक्त सभी। तो विकल्प डी हो जाएंगे उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, दिनकर की प्रसिद्ध काव्यकृति रश्मिरथी की कथावस्तु कहाँ से ली गई है? तो विकल्प ए हो जाएगा महाभारत। नेक्स्ट है, प्रकाशन की दृष्टि से दिनकर की काव्यकृतियों का सही क्रम किस विकल्प में है? तो विकल्प बी हो जाएगा, पहले रसवंती, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी और उर्वशी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों में से किसका संबंध रामधारी सिंह दिनकर से है? विकल्प विकल्प ए, विकल्प बी, विकल्प सी, विकल्प डी। तो यहाँ पर जितने लिखे हैं तो उपयुक्त सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट है, इंद्रियों के मार्ग से अतिनिद्र अतीन्द्रिय धरातल का स्पर्श यही प्रेम की आध्यात्मिक महिमा है। उर्वशी के विषय में यह कथन किसका है? तो विकल्प डी रामधारी सिंह दिनकर का है। नेक्स्ट प्रश्न जो है नेक्स्ट प्रश्न जो है उर्वशी काव्य के विषय में असंगत कथन है। विकल्प बी यहाँ पर असंगत है। उर्वशी की विषय वस्तु का मूल आधार कठोप कठोपनिषद नहीं है। दिनकर जी अपने युग के सचमुच सूर्य थे, यह कथन किसका है? तो विकल्प डी नामवर सिंह। निम्नलिखित में से कौन सी कृति दिनकर के विद्यार्थी काल में प्रकाशित हुई? तो विकल्प बी प्रणभंग। नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र के प्रथम सर्ग का प्रारंभ किस पंक्ति से होता है? विकल्प सी वह कौन रोता है वहां। कुरुक्षेत्र पर दिनकर को कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो विकल्प बी काशी नागरी प्रचारणी सभा पुरस्कार। दिनकर एक कवि होने के साथ साथ भारत में किसी किस अन्य नाम से भी प्रसिद्ध है? तो विकल्प ए राष्ट्रकवि। दिनकर के कृति कुरुक्षेत्र का प्रकाशन वर्ष है विकल्प सी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। कुरुक्षेत्र के कथानक का मूल आधार कौन सा ग्रंथ है? विकल्प ए महाभारत। रामधारी सिंह दिनकर की किस कृति का कथानायक कर्ण है? तो विकल्प बी रश्मि रथी। रामधारी सिंह दिनकर की रचनाओं का सही अनुक्रम रेखांकित कीजिए, माने कि पहचानिए उसको। तो पहले रेणुका, हुंकार, रसवंती, उर्वशी। विकल्प बी सही उत्तर होगा।
कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? तो विकल्प ए यहाँ पर ए नहीं है। भाषा सम्राट निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? रामधारी सिंह दिनकर को कहा जाता है। भारत सरकार ने दिनकर को कौन सा अलंकरण प्रदान किया है? तो विकल्प डी पद्म भूषण। नेक्स्ट है, दिनकर के काव्य का मूल स्वर क्या है? तो विकल्प ए ओज एवं राष्ट्रीय चेतना। जनतंत्र का जन्म के कवि कौन है? तो विकल्प बी रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर के बारे में सही कथन है। दिनकर को समय सूर्य तथा अधैर्य का कवि कहा जाता है। दिनकर को उर्वशी के लिए 1972 में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। ओज एवं राष्ट्रीय चेतना का स्वर प्रदान करने वाले कवि हैं उपयुक्त सभी। विकल्प यहाँ पर डी सही जवाब होगा। रामधारी सिंह दिनकर को कुरुक्षेत्र में किसका अवलंबन लेकर युद्ध की समस्या को, समस्या के प्रश्न को उपस्थित किया है? तो विकल्प सी भीष्म एवं युधिष्ठिर दोनों को। निम्नलिखित में से कौन सा कृति दिनकर जी के नहीं है? तो कुरुक्षेत्र है, परशुराम का प्रतीक्षा, लेकिन यहाँ विकल्प बी जो है लहर। संस्कृत संस्कृत के चार अध्याय ये भी हैं, तो आपको यहाँ से विकल्प बी सही उत्तर होगा। रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति को आधुनिक युग का गीता कहा गया है? तो विकल्प सी कुरुक्षेत्र। दिनकर के, दिनकर को किस काव्य पुस्तक पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो विकल्प डी उर्वशी। नेक्स्ट है, रामधारी सिंह दिनकर की गद्य कृतियां कौन नहीं है? तो यहाँ से विकल्प के अनुसार आषाढ़ का एक दिन, बाकी सभी रामधारी सिंह दिनकर की गद्य कृतियां हैं। रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृतियां कौन नहीं है? तो विकल्प ए साकेत और यशोधरा, बाकी विकल्प बी, विकल्प सी, विकल्प डी सारे काव्य कृतियां किसके हैं? रामधारी सिंह दिनकर जी के हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न जो है, किस रचनाकार की पंक्तियां हैं? नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बांह पर झूलती हुई जूही की माला है। तो विकल्प डी रामधारी सिंह दिनकर जी की काव्य पंक्ति है। किसने कहा है? तो विकल्प बी रामधारी सिंह दिनकर। यहां पर भी ये भी जो किसने कहा है, तो ये है दिनकर जी का पंक्ति है या कथन है।
अर्ध नारीश्वर का किस विधा से संबंध है? तो विकल्प ए हो जाएगा निबंध। दिनकर की रचना है सीपी और शंख। रामधारी सिंह दिनकर का काव्य संग्रह है सामधेनी। परशुराम की प्रतीक्षा के रचनाकार हैं विकल्प बी रामधारी सिंह दिनकर। प्रसिद्ध हिंदी कविता रश्मिरथी किस कवि ने लिखी है? रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर अनल कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। ये भी यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे, इसलिए इसे भी याद रखेंगे, वीवीआई कर में कर देता हूँ। और रामधारी सिंह दिनकर की पहली रचना है प्रणभंग। नेक्स्ट है, कविता तो कवि की आत्मा का आलोक है, उसके हृदय का रस है जो बाहर की वस्तु का अवलंब लेकर फूट पड़ती है। यह कथन किसका है? तो विकल्प सी रामधारी सिंह दिनकर जी का है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से आग और राग का कवि किसे कहा जाता है? तो विकल्प ए दिनकर जी को बोला जाता है। इनमें से किस कवि को राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया है? तो विकल्प बी रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो विकल्प ए हो जाएंगे संस्कृत के चार अध्याय। नेक्स्ट है, रामधारी सिंह दिनकर का जन्म किस प्रांत में हुआ था? तो विकल्प सी बिहार में। दिनकर किस काल कवि थे? तो विकल्प डी आधुनिक काल के कवि थे। भारत सरकार ने दिनकर जी की स्मृति में डाक टिकट कब जारी किया? तो विकल्प ए हो जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे में। दिनकर जी लगातार तीन बार राज्यसभा के सदस्य रहे। वे पहली बार कब राज्यसभा के लिए चुने गए थे? तो विकल्प बी उन्नीस सौ बावन में। दिनकर जी किस प्रकार के कवि माने जाते हैं? तो विकल्प सी प्रगतिवादी। दिनकर जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? तो विकल्प सी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। दिनकर किस काल कवि थे? तो यहां से हो जाएंगे आपको आधुनिक काल कवि हैं। दिनकर जी किस विश्वविद्यालय के कुलपति रहे? तो भागलपुर विश्वविद्यालय के कुलपति भी रहे। दिनकर को किस गद्य पुस्तक पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? तो विकल्प सी संस्कृत के चार अध्याय। रामधारी सिंह दिनकर की गद्य कृतियां कौन नहीं है? तो विकल्प के अनुसार आषाढ़ का एक दिन नाटक होगा।
दिनकर की कृति कुरुक्षेत्र का काव्य रूप है, तो विकल्प सी प्रबंध काव्य। कुरुक्षेत्र में कुल कितने सर्ग हैं? तो सात सर्ग हैं। किस कवि की घोषणा की जागृत युग के स्वप्न फूलों से नहीं चिंगारियों से सजाए जाते हैं? तो विकल्प ए रामधारी सिंह दिनकर। कुरुक्षेत्र किसकी रचना है? तो विकल्प ए हो जाएंगे रामधारी सिंह दिनकर। और नेक्स्ट प्रश्न जो है उर्वशी के रचनाकार कौन है? ये भी रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। किस कवि मैथिली शरण के सामने स्वयं को महज डिप्टी राष्ट्रकवि माना? तो विकल्प बी रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर के माता पिता के नाम बताइए। माता का नाम जो था मनरूप देवी और पिता का नाम था रवि सिंह। रामधारी सिंह की जी की पत्नी का नाम क्या था? तो श्यामावती देवी। किसने कहा? तो ये भी जो है दिनकर जी का कथन है। ये भी जो पंक्ति है किसकी है? शायद ये प्रश्न रिपीट है, बहुत सारे प्रश्न कुछ कुछ हैं, पाँच से दस, पाँच छः सात प्रश्न जो कि रिपीट हो चुके हैं, उसके लिए माफी चाहते हैं। विकल्प डी रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर की कविता कौन सा गुण नहीं था? तो विकल्प बी, बाकी सभी ये दिनकर की कविताएं की गुण है। दिनकर किस युग के कवि थे? तो विकल्प सी सही उत्तर होगा। रामधारी सिंह दिनकर जी का निधन कब हुआ था? तो विकल्प सी सही उत्तर होगा चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो सिमरिया बेगूसराय बिहार में। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था? तो तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ ईस्वी को। मैं प्रयोगवाद की अगुआ नहीं पिछ पिछल गुआ हूं, उक्ति उक्त पंक्तियां किसकी है? तो दिनकर जी के। नेक्स्ट है कुरुक्षेत्र प्रतीक है, तो विकल्प ए युद्ध का। नेक्स्ट है यहाँ पर पंक्ति लिखी हुई है और ये पंक्ति प्रस्तुत पंक्ति है किससे है? तो कुरुक्षेत्र से है। नेक्स्ट है अधैर्य का कवि किसे कहा था? तो विकल्प ए दिनकर जी को। भारत सरकार ने दिनकर को उनकी किस सेवा पर पद्म भूषण से अलंकृत किया था? तो विकल्प ए साहित्यिक सेवाओं के लिए। साहित्यिक सेवाओं के लिए कलिंग विजय कविता किसने लिखी? विकल्प ए दिनकर।
नेक्स्ट है, मेरे नगपति मेरे विशाल, ये दिनकर की किस कविता की पंक्ति है? तो विकल्प सी हिमालय। दिनकर की काव्यधारा के कवि थे, तो ये हो गए विकल्प बी हो जाएंगे, राष्ट्रीय काव्यधारा के कवि थे। दिनकर जी कितने वर्षों तक राज्यसभा के सदस्य रहे थे? तो विकल्प सी तीन बारह वर्ष। रामधारी सिंह दिनकर जी को भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण प्रकाश पद्म भूषण पुरस्कार कब दिया गया? तो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। द्वितीय राष्ट्रीय कवि के रूप में कौन लोकप्रिय है? तो रामधारी सिंह दिनकर। किस आलोचक ने रामधारी सिंह दिनकर को अध्याय का कवि कहा? तो डॉक्टर बच्चन सिंह। दिनकर को किस काव्य को विश्व के सर्वश्रेष्ठ सौ काव्यों में चौहत्तरवां स्थान मिला? तो विकल्प सी कुरुक्षेत्र। दिनकर का रुबैयों का संग्रह काव्य है, तो विकल्प ए द्वंद्व द्वंद्व गीत। दिनकर के किस काव्य में युद्ध को लेकर विश्व शांति की कामना की? तो विकल्प सी कुरुक्षेत्र। दिनकर की कामाध्यात्म संबंधी काव्य है, विकल्प डी उर्वशी। दिनकर ने एच डी लॉरेंस की कविताओं का अनुवाद किस नाम से किया है? तो विकल्प सी आत्मा की आंखें। और दिनकर जी की अंतिम रचना है हारेक को हरिराम। किसने कहा किसने कहा दिनकर मुख्यतः आवेग के कवि हैं? तो विकल्प डी डॉक्टर बच्चन सिंह। चीन भारत के युद्ध के संदर्भ में दिनकर दिनकर जी का काव्य है परशुराम की प्रतीक्षा। डॉक्टर बच्चन सिंह के अनुसार दिनकर का प्रतिनिधि काव्य है कुरुक्षेत्र। विकल्प सी सही उत्तर होगा। रेणु रे, दिनकर का प्रथम काव्य संग्रह है रेणुका। इनमें से दिनकर की पंक्ति नहीं है, तो विकल्प सी ये पंक्ति नहीं है, बाकी ये पंक्ति है, ये भी पंक्ति है, ये भी पंक्ति है। विकल्प सी दिनकर जी की पंक्ति नहीं है। इनमें से इनमें से कौन सा बाल साहित्य दिनकर जी का है? सूरज का बिया और मिर्च का मजा। इनमें से कौन सी आलोचनात्मक रचना दिनकर जी की है? तो प्रसाद, पंत और गुप्त।
इनमें से कौन सा निबंध दिनकर जी का नहीं है? तो विकल्प बी सही उत्तर होगा, बाकी ए सी डी सारे दिनकर जी के निबंध है। नेक्स्ट है, रेणुका का, का रेणुका काव्य का प्रकाशन कब हुआ था? तो विकल्प ए उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी। रश्मिरथी काव्य रश्मि रथी काव्य का प्रकाशन कब हुआ था? तो विकल्प सी उन्नीस सौ बावन ईस्वी। इतिहास के आंसू का काव्य जो काव्य है का प्रकाशन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। ये था रामधारी सिंह दिनकर से संबंधित सौ प्लस Mcq हम लोग देख लिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐसे ही प्रश्न आपको देखने को एग्जाम में जरूर से मिलेंगे। और जो complete notes, complete notes, complete notes, test series, बीस Test series के लिए आप कॉन्टैक्ट कीजिए seven double zero four five zero one four eight six. सारे पेड pdf हैं, आपको WhatsApp पर इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा या डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिए, वहाँ पर सारे मेंशन है किए हुए हैं। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching my video.